नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की कलिफेस जेल का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है कलिफेस जेल को कैसे लगाना चाहिए और कलिफेस जेल की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे की कलिफेस जेल को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडीशन्स में कलिफेस जेल को लगाना रेकमेंडेड नहीं होता है कलिफेस जेल का उप्योग मुख्य रूप से एकने यानी चेहरे पर मुहासों की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है कलिफेस जेल के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है कलिफेस जेल के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन क्लीनडा माइसिन और निकोटिनामाइड होता है क्लीनडा माइसिन एक एंटी बायोटिक दवा है जो पिम्पल्स और मुम्हासों के लिए जिम्मेवार बैक्टीरिया को मारती है और बैक्टीरिया की ग्रोथ को रूपती है निकोटिनामाइट पिमपल्स और मुमहासो की वजह से हुई त्वचा की सूजन और रेडनेस को कम करता है इसके अलावा कलिफेस जेल चेहरे पर ओयल के ज्यादा प्रोडक्शन को रूखती है क्योंकि ज्यादा ओयली त्वचा होने पर मुहासे वपिमपल्स होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है कलिफेस जेल मुहासो वपिमपल्स की वजह से हुए चेहरे पर दाग धबों को कम करके रंग को साफ करने में भी मदद करती है अब हम दिस्कस करेंगे की कलीफेस जेल को कैसे लगाना रेकमेंडेर होता है। कलीफेस जेल को लगाने से पहले आपको अपने चेहरे वा हाथों को पानी की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। आप अपने चेहरे को face wash या साबुन की मदद से भी धो सकते हैं और उसके बाद चेहरे वा हाथों को अच्छी तरह सुखाने के बाद कलीफेस जेल की एक पतली लेयर प्रुभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हलके हाथ से फैला कर लगानी चाहिए कलीफेस जेल को ज्यादा रगड कर नहीं लगाना चाहिए ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर कलीफेस जेल को दिन में दो बार सुभा वर शाम को लगाने की सलाह देते हैं कलीफेस जेल का असर दिखने में दो से लेकर तीन सपता का समय लग सकता है लेकिन कुछ व्यक्तियों में इससे ज्यादा समय भी लग सकता है। लेकिन ज्यादातर व्यक्तियों में कलिफेस जेल का असर दो से लेकर तीन सपताह में दिखने लग जाता है। अब हम डिसकस करेंगे कि कलिफेस जेल की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में कलिफेस जेल की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसंथ व्यक्तियों में कलिफेस जेल की वजह से कुछ सामाने side effects हो सकते हैं। जैसे त्वचा में जलन, खुझली, त्वचा में सूखापन और त्वचा की एक पतली लेयर पप्री बन कर उतर सकती है. इन साइड इफेक्स को दिन में मॉस्टराइजिंग क्रीन या वैसलीन लगा कर कम किया जा सकता है. लेकिन अगर आपको कलिफेस जेल को लगाने के बाद त्वचा में जलन या त्वचा में खुझली ज्यादा होती है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि कलिफेस जेल को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. और किन कंडिशन्स में कलिफेस जेल को लगाना रेकमें डेड नहीं होता है. जब तक आप कलिफेस जेल को लगा रहे हैं, तब तक आपको दिन के समय में सूरज की धूप में जाने से बचना चाहिए क्योंकि कलिफेस जेल की वजह से वचा धूप के प्रती बहुत ज्यादा समवेदनशील हो जाती है और जिसकी वजह से संबन होने का रिस्क अधिक हो जाता है अगर आपको किसी कारणवश धूप में जाना भी पड़ता है तो आपको सूरज की धूप में जाने से पहले अपने चेहरे पर संस्क्रीन लोशन को लगाना चाहिए या आप धूप से बचाव करने के लिए अंब्रेला यानी छत्ते का भी प्रियोग कर सकते हैं कलिफेस जेल को आख नाक और मुंके किनारों के पास लगाना रेकमेंडेड नहीं है इसलिए कलिफेस जेल को आख नाक और मुंके किनारों के पास नहीं लगाना चाहिए कलिफेस जेल को घाव के ऊपर या त्वचा पर कोई इंफेक्शन होने पर कलिफेस जेल को लगाना रेकमेंडेड नहीं है इसलिए कलिफेस जेल को घाव के ऊपर या घाव के आसपास नहीं लगाना चाहि 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए कलिफेस जेल का उपयोग करना रेकमेंडेड नहीं है. इसलिए 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को कलिफेस जेल को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लगाना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान कर रही महिलाए कलिफेस जेल को लगा सकती है या नहीं प्रेगनेंट महिलाओं के लिए कलिफेस जेल को लगाना रेकमेंडेड नहीं है और जो महिलाए स्तनपान करा रही है उनको भी कलिफेस जेल को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए क्योंकि अभी इसके बारे में परियाप डेटा अवेलेबल नहीं है की कलिफेस जेल मा के दूद में निकलती है या नहीं इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कलिफेस जेल को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कलीफेस जेल को नहीं लगाना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कलीफेस जेल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं